हेलो माई देर स्टुरेंट वेलकम तो आवर व्यू चैनल टस्ट दर स्टाइट इंस्टिटूट मैं इंजिनियर लॉसन सर टस्ट दर स्टाइट इंस्टिटूट का फिजिक्स पैटेंटी बच्चो आप जैसा कि जान रहे हैं आज पूरी दुनिया लॉक्डाउं की स्थिदी में बनीवी है मैं आपसे बुजारिस करूँगा मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी अपने घर से ना निकिए और प्लेज इस लॉक्डाउन को हंड्रेट परसेंट सफल बनाओं हमें कोरोना से लड़ना है तो घर से बाहर नहीं निकलना है बच्चों जैसा कि आप जानते हैं कि Test the Sky Institute आपके लिए हर दिन हर सब्जेक्ट हर टॉपिक का वीडियो अप्लोड करता चलेगा जैसे कि आपको आने वाले एक्जामीनेशन में समस्या नम हो आप हर दिन मेरे हर वीडियो को देखिए Test the Sky चैनल पर जाके आप इसको सब्सक्राइब कर दे पहले जिससे कि आपको आने वाले जितने वी वीडियों के उसकी सारे नोटिफ लिशन आपको मिलते चले जाएंगे लाइप, कॉमेंट और सीयर करना पूले जिससे कि किसी दूसरे को भी ये वीडियो मिले और वो भी पढ़ सके बच्चो हमने क्लास 12 जो Physics का था उसका फॉस्ट चैप्टर हमने क्लास में करवा चुका था लेकिन मैं चांता हूँ कि ये वीडियो का एक सीरीज बने तो इसने मैं चैप्टर वन से स्टार्ट करना चाहता हूँ जैसा कि आपकी इस वाइड वोट पे लिखा हुआ मिल रहा है Physics क्लास 12 में 15 चैप्टर है इस 15 चैप्टर का जो Eric जैर वह है उल्च्रों सिकेंड चैप्टर जो है वह है एलेक्ट्रिक चार्जाश हैक फिल्टेश lleался ऑप्ति में औिक्टी चैप्टर मैं एट्स प्रूपर्ट Ärल्ट्ट्रोगे फोर्थ चैप्टर इल्क्रिक करेंटेट्स 8th chapter electromagnetic waves, 9th chapter ray optics and optical instrument, 10th chapter wave optics, 11th chapter dual nature of radiation and matter, 12th chapter atoms, 13th chapter nuclear, 14th chapter semiconductor and 15th chapter is the communication system. हाद बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यह 15 chapter, as per the CVSE evaluation, जैसा कि CVSE ने guideline दिया है, कि हर chapter से, हर chapter से कितने-कितने marks के question रहेंगा, वह मैं आपको लिख लिएगा, पहरा chapter जो electric charge and field है, और दूसर chapter जो electrostatic potential and capacitance है, इससे board exam जो आठ marks का question पूछता है, कितने आठ marks का question इससे board exam में पूछा जाता है, यह जो first second chapter है, इसको हम लोग एक दूसरी नाम से भी बोलते हैं, जिसका नाम है electrostatic, यह जो पहला दो चैप्टर है, इसको लोग एक अलग नाम से भी बोलते हैं, जिसका नाम है electrostatic, यहाँ आप देख रहा है, electro, electro means electron, and stack means static, मतलब स्थीर, यानि जो electron स्थीर अवस्था में रहे, उसको हम लोग electrostatic कहते हैं, और first and second chapter में, electron static minor में रहता है, स्थीर अवस्था में रहता है, तो इस chapter को हम लोग electrostatic ही कह सकते हैं, कुछ books में electrostatic one के नाम से दिया लाता है, electrostatic two के नाम से दिया लाता है, अब आगे बढ़ते हैं, third chapter जो electric current है, CVSC के guidelines की हिसाब से electric current से 7 marks का question पूछा लाता है, बोर्ड इंसाम में, electric current, current मेंज क्या होता है, धार, धार मेंज क्या होता है, move करता है, जिसमें की electron move करें, उसको हम लोग electric current कहते हैं, और बोर्ड इंसाम में इस ते 7 marks का question पूछलता है, fourth and fifth chapter, fourth chapter जहां moving charge and magnetism, and fifth chapter magnetism and its properties, the fourth or fifth chapter, since the board exam में रहता है, वो 8 marks का question रहता है, sixth, seventh chapter से भी 8 marks का question रहता है, electromagnetic induction and alternative current, electromagnetic wave से 3 marks का question पूछा रहता है, ray optics and optical instrument, यह chapter आपको class 11th में, sorry class 10th में पढ़े होंगे, जिसमें आपको concave mirror, convex mirror, concave lens, concave convex lens के बारे पढ़ाया है, उसी का advanced version हमको यहां पढ़ना है, और, third chapter जिसका नाम है wave optics, यह chapter contradiction पे आया, कि life always established in a straight line, यह जो नीटल साहब बोले वे थे, उसके contradiction के यह chapter बना wave optics, यह दोनों chapter मिला के board exam में 14 marks का question पुझा रहता है, dual nature of radiation and matter, इसे 4 marks का question पुझा रहता है, इस chapter के नाम पे चलिए dual nature, means dual nature, radiation and matter, यानि इससे पहले यह था गया कि electron एक particle था, but इस chapter में आते आते हैं पता चला कि electron के पास wave nature भी होता है, तो electron का wave nature और particle nature दोनों मिल के बना dual nature of radiation and matter, उसके बाद हम लोग atoms के बारे पढ़ेंगे, जो आप class 10th में, sorry class 11th में भी आप पढ़ेंगे, कुछ इसके बारे में nuclei के बारे के बारे के पढ़ेंगे हम लोग, तो atoms and nuclei के बारे के बारे के बारे के पढ़ेंगे, यह code exam में 7 marks का course 6 marks का question भेंगे इसे, semiconductor, यह आज के दौर का advanced person है, actually में कोई भी material ना तीन तरह के होते हैं, metal, non-metal and semiconductor, यह बोल सकता है, conductor, insulator और semiconductor, किसी भी material को हम लोग तीन तरीके से classify कर सकते हैं, उनकों साथ, conductor, insulator and semiconductor, conductor, जिसको हम लोग हेंदी के बोलते हैं, सू चाला, insulator पू चाला and semi detector पर सचाला है, तो जब इस chapter के चलेंगे तो उसके बारे में, और they study लेंगे semi detector, board exam में इससे seven marks का question के चलता है, उसके बाद last chapter, जिसका नान है communication system, यह communication system इसका बहुत basic हम लोग यहाँ पढ़ना है, इसको और engineering college में हम लोग पढ़ते अच्छे से, communication system, जैसे कि mobile phone कैसे operate होता है, अगर कहीं बीदेश में match हो रहा है, तो उसको हम लोग अपने देश में कैसे बैठ के broadcast देख रहा है, यह सब इस chapter के block करता है communication system, और यह board exam में five marks का question रहता है, stop. हाँ तो बच्चों, आप यह 15 chapter का इस पसंदेख लिए, इस 15 chapter को हम लोग बहुत बारीकी से पढ़ेगे, बहुत देद तक पढ़ेगे, आप पढ़ेंगे ही नहीं, बलकि इसका numerical भी बहुत मज़े से बनाएंगे, आपके पास shortcut से लेके dedication से लेके सारा video आपके पास तक पोछेगा, और जितने भी numerical होंगे उसका link आपको provide कर दिया जाएगा, जिससे कि आप direct question बना सकेंगे, हाँ, फिर से आपसे request है like, comment, share करना, subscribe करना ना भूले, और subscribe करने के बाद bell icon का button दावना ना भूले, फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में exercise 1 से start करेंगे, और exercise 1 से इसको देखेंगे, कि electric charger field के आएगा, क्या बैठा हुआ electron कर सकता है, उसके बारे में हम लोग नए वीडियो में मिलके हैं, जाएगे अबका,